जो मेन द्वारपाल होते हैं उसमें से एक द्वारपाल यहाँ पे नहीं है और यहाँ पे जो गैप दिखाई देगा ये इंटरलॉक सिस्टम जो है उसका हमें प्रूफ दिखाई देता है। और बाहर भग्न द्वारपाल है, उसके नीचे स्लॉट है, वो यहाँ पे फिक्स करने वाले थे। तो इंटरलॉकिंग सिस्टम भी हमें यहाँ पे दिखाई देती है। अभी जैसे हम Kopeshwar मंदिर के स्वर्ग मंडप में प्रवेश करते हैं, यहाँ पे कई सारी खूबियाँ हैं जो लोगों को मालूम नहीं होती है। तो यहाँ पे एक ऐसा एंगल बनाया गया है प्रॉपर। इस रंगशिला जो है, इस रंगशिला के इस स्थान पे जब हम ऐसे खड़े रहेंगे, मुख्य दैवत के तरफ हमारा जब चेहरा होता है, तब हमें सामने शिव जी का दर्शन होता है शिवलिंग के माध्यम से। और इसी एक स्थान से हम तीन देवताओं के दर्शन ले सकते हैं। लेफ्ट साइड में हम देख सकते हैं इन दो पिलरों के बीच में से ब्रह्मदेव जो है, ब्रह्मा की मूर्ति है वहाँ पे। और जो ब्रह्मा है वो प्रॉपर यहाँ पे हाँ दिखाई देंगे। सेंटर में ब्रह्मा जी है, हाँ तीन फेसेस दिखाई देंगे उन्हें। और इसी स्थान से जब हम अपना चेहरा जो है वो राइट की तरफ मोड़ेंगे तो हमें इन दो पिलरों के बीच में से विष्णु जी दिखाई देंगे। हाँ, विष्णु जी जो है वो सेंटर में है, हाथ में शंख चक्र गदा पद्म है उनके हाथ में। और जो सृष्टि का चक्र होता है, उत्पत्ति स्थिति और लय, तो god of creator maintainer and destroyer कहा जाता है। त्रिमूर्ति जो त्रिदेव है वो महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है अपनी ट्रेडिशन में। तो ये ब्रह्मा जी, विष्णु जी और शिव जी, इनका दर्शन एक साथ इसी एक स्थान से होता है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। उस ज़माने का उनका प्लान कितना परफेक्ट है, ज्योमेट्रिकल प्लान, और कितना परफेक्शन से उन्होंने पिलर की डिज़ाइन और सब मेजरमेंट्स लिए हैं, वो भी हमें यहाँ से पता चलता है। अभी हम मंदिर की प्रदक्षिणा ले रहे हैं। बाहर से जो प्रदक्षिणा क्रम होता है लेफ्ट साइड से स्वर्ग मंडप के बाहर हम हैं। और स्वर्ग मंडप के बाहर कुछ मूर्तियाँ जो है वो विशेष मूर्तियाँ हमें यहाँ पे दिखाई देती है। यहाँ पे एक जो शिल्प है इसे व्याल बोलते हैं, व्याल या व्याल बोलते हैं Marathi में। व्याल जो प्राणी होता है, इमेजिनेटिव एनिमल होता है, वो काल्पनिक प्राणी। इसका शरीर जो है वो सिंह का है और उसका जो मुख है वो बैल का है, यानी वृषभ का, तो इसे वृषभ व्याल बोलते हैं। और इसके पैर में एक छोटा सा हाथी दिखाई देगा। हाथी बहुत ही बड़ा प्राणी होता है और हाथी इतना छोटा दिखाया है। और ये व्याल जो है वो अपनी ऊंचाई यहाँ पे प्रदर्शित कर रहा है, इतना ऊंचा ये काल्पनिक प्राणी है। तो इस मंदिर की शिल्पकला जो है वो इतने हाइट की है, ऐसा हिडन मैसेज यहाँ पे कलाकारों ने इसके माध्यम से हमें दिया हुआ। अभी हम सभा मंडप के बाहर है और सभा मंडप का पहले हम बाहर से एलिवेशन देखेंगे। नीचे का जो पार्ट आता है इसे जगती या अधिष्ठान बोलते हैं, जो बेस होता है मंदिर का। और इस अधिष्ठान के ऊपर हमें ये गजपट्ट दिखाई देता है। ये यूनिक फीचर है इस मंदिर का। गजपट्ट मीन्स रो ऑफ एलिफेंट्स।
देन ऊपर हमें जो जंघा भाग आता है, जंघा के ऊपर शिल्प पट्टी दिखाई देती है, मेन शिल्प है वहाँ पे। ऊपर बैठे हुए देव देवताओं की एक मालिका है और छाद्य छादन और जो सीलिंग है, सीलिंग बहुत ही सुंदर है। उसका जो प्रेजेंटेशन है वो अभी भी हमें वुड और जो मेटल है उसका कॉम्बिनेशन दिखाई देगा। पत्थर में उन्होंने मेटल का और जो वुड का फील दिया है वो देखने जैसा है। बहुत ही प्रॉपर सीलिंग का जो डिज़ाइन है वो किया हुआ हमें दिखाई देता है। अभी गजपट्ट में जो हाथी है उनकी जो संख्या है टोटल मंदिर में वो 92 है, 92 एलिफेंट्स है और मेजर सब जो है वो डैमेज कर दिए गए हैं मुग़लों के आक्रमण में, औरंगजेब के ज़माने में। 92 में से सिर्फ अभी 6-7 बचे हुए हैं जो पूरे कंप्लीट है। अगर हम देखेंगे तो हर एक हाथी जो है उसकी स्टाइल अलग-अलग है, हर एक हाथी के ऊपर जो अलंकार है वो अलग-अलग है, उनके ऊपर बैठे हुए देव देवता अलग-अलग है और हाथियों की जो पोज है वो भी अलग-अलग है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ 92 एलिफेंट्स यहाँ पे प्रेजेंट किए गए हैं। और अगर वो कंप्लीट होते तो उनके जो ट्रंक होती है, सूंड होती है, उस पर भी अलग-अलग 92 थिंग्स हमें दिखाई देती, जो आज सिर्फ 5 या 6 हमें दिखाई देती है। तो ये एलिफेंट लाइन है जो यूनिक फीचर माना जाता है। तो पूरे दुनिया में, भारत में और दुनिया में किसी भी मंदिर में इतनी बड़ी एलिफेंट की लाइन नहीं है जगती के ऊपर। तो इसलिए हाथियों की जो गजपट्ट जिसे कहते हैं ये यूनिक माना जाता है। <clears throat> अभी ऊपर हमने ब्रह्मा जी देखा, जो अंदर से हमने ब्रह्मा जी देखे आउटर वॉल के ऊपर। ब्रह्मा जी जो है तीन मुख यहाँ पे दिखाई देते हैं, हाथ में उनके आयुध दिखाई देते हैं और दो अटेंडेंट दिखाई देती है। और बाद में यहाँ पे भैरव का शिल्प है। <clears throat> भैरव जो है शिव जी का उग्र रूप कहा जाता है। भैरव के हाथ में चतुर्भुज है, उनके हाथ में डमरू दिखाई देता है, left hand left upper hand में त्रिशूल दिखाई देता है और राइट लोअर हैंड में खड्ग यानी तलवार दिखाई देती है और लेफ्ट लोअर लोअर हैंड जो है उसमें जो नरमुंड दिखाई देता है। और रचना ऐसी है कि भैरव जो है उनके नी के ऊपर एक नाग बैंड है, नाग जो है वो दिखाई देगा और उनके गले में से आई हुई स्कल लाइन दिखाई देगी, जिसे कौटियों की खोपड़ियों की माला कहते हैं। दो अटेंडेंट है जो अस्थि पंजर रूप में है, रिबन रिब्स जैसे, रिब्स के उस जैसी उनकी रचना है। और एक कुत्ता दिखाई देगा, वो भी अस्थि पंजर रूप में है। और वो जो नरमुंड है उससे जो लहू निकल रहा है वो कुत्ता पीने की कोशिश कर रहा है। तो भैरव जो है, काल भैरव का ये उग्र रूप यहाँ पे हमें दिखाया गया है।
अभी हम सभा मंडप के दक्षिण द्वार के सामने है। दक्षिण द्वार के सामने हमें सभा मंडप के अंदर जो मेन दो द्वारपाल होते हैं उसमें से जो दक्षिण दिशा जो है उस वहाँ का द्वारपाल यहाँ पे भग्न पड़ा हुआ दिखाई देता है। ये जो द्वारपाल है ये भग्न है, इसका चेहरा डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, लेकिन इसकी जो बॉडी है इसका अलंकरण और सौष्ठव देखने जैसा है। बहुत ही सुंदर अलंकरण है। इसके पैर हमें यहाँ पे दिखाई देंगे, पैरों का जो पोर्शन आता है। और यहाँ पे जो इंटरलॉक का प्रूफ है वो भी नीचे दिखाया गया है। जो अंदर इंटरलॉक किया जाने वाला था तो पोर्शन वो स्लॉट दिखाई देगा। बाद में जो दक्षिण द्वार है सभा मंडप का, इसके ऊपर गणेश जी की मूर्ति है यहाँ पे, तो गणेश जी को स्थान दिया है। और जो द्वारपालों की रचना होती है, फाइव प्लस फाइव टेन द्वारपाल होते हैं, उसमें से यहाँ पे स्त्री जो महिला है उन्हें विशेषता दी दी हुई दिखाई देंगी। Out of ten there are seven are womens, सात स्त्री है, ये दो पुरुष है और बाद में तीन स्त्री द्वारपाल यहाँ पे दिखाई देंगी। और यहाँ पे चार स्त्रियाँ हैं और एक पुरुष है, तो मेजॉरिटी यहाँ पे महिलाओं की दिखाई देती है। नीचे व्यालपट्टी बोलते हैं इसे, इमेजिनेटिव एनिमल जो होते हैं वो अलग अलग स्टाइल के अलग अलग फॉर्म के दिखाई देंगे और उनके साथ वॉरियर्स है। वॉरियर जो है उनके हाथों में अलग अलग वेपन्स है और वो वेपन लेके यहाँ पे जो युद्ध का युद्ध की कला प्रदर्शित कर रहे हैं। बाद में <clears throat> इस दक्षिण द्वार के नज़दीक हमें एक स्टोन इंस्क्रिप्शन दिखाई देगा। ये सबसे लेटेस्ट है। इस मंदिर में टोटल ट्वेल्व यानी बारह स्टोन इंस्क्रिप्शन है, शिला शासन या शिलालेख जिन्हें बोलते हैं। जो ग्यारह है वो ओल्ड कन्नड़ा स्क्रिप्ट में है और ये लेटेस्ट वाला जो है वो देवनागरी स्क्रिप्ट में है। और ये जो है ये यादव सम्राट सिंगनदेव जो है, यादव सम्राट सिंगनदेव देवगिरी से शासन करते थे Maharashtra के ऊपर और तब उन्होंने जब kolhapur का प्रांत जीत लिया तब ये यहाँ पे इंस्टॉल किया। चंद्र सूर्य दिखाई देते हैं, यावश चंद्र दिवाकर, और जब तक सूर्य और चंद्र है तब तक उनकी आज्ञा रहेगी। ये शिवलिंग है, यहाँ पे ये अभिषेक कर रहे हैं, गाय है, उनका बछड़ा है, तलवार है और ये यहाँ पे शंख है। शंख is important because this is royal emblem of Yadava dynasty. और यहाँ पे डेटिंग है श्री शक वर्षे अकराशे छत्तीस one one three six in Devanagari script, श्रीमुख संवत्सरे चैत्र सूर्य पर्वणी सोमदिने। सोमवार को शके अकराशे छत्तीस यानी वन वन थ्री सिक्स को इस मंदिर का जो जीर्णोद्धार है वो यादव सम्राट सिंगनदेव ने किया, ऐसा वर्णन यहाँ पे हमें दिखाई देता है। और जीर्णोद्धार का सब यहाँ पे डिटेल दिखाया गया है। और जीर्णोद्धार में मिरज जो है, मिरज प्रांत आता है, मिरज नाम का जो शहर है उस मिरज प्रांत में ये सब एरिया आता था। Kopeshwar देव जो है, Kopeshwar देवता की जो दैनिक पूजा है, दैनंदिन पूजा, उनके लिए जुगुड़ और शिरगुप्पी नाम के दो अभी कर्नाटका में नदी के उस तरफ दो गांव हैं, उनको डोनेट कर दिया है। और जो दो संगम है, कृष्णा पंचगंगा संगम, नरसु नरसिंहवाड़ी जो है कुरुंदवाड़, उस ज़माने में नरसिंहवाड़ी नहीं थी, और दानवाड़ के नज़दीक कृष्णा दूध दूधगंगा संगम है। तो दोनों संगमों के बीच की जो पूरी भूमि है वो पूरी भूमि मंदिर के लिए डोनेट कर दी गई है, ऐसा यहाँ पे उल्लेख है। स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे एक क्लिप दिखाई देगी, आयरन की क्लिप है, दो पत्थरों को जोड़ने के लिए ये क्लिप यूज़ की गई है। उस ज़माने की है, ओपन एयर है, लेकिन अभी रस्टिंग नहीं हुई है। तो 1100 साल पहले अपनी जो मेटालर्जी थी वो कितनी एडवांस्ड थी, इसका एक प्रूफ है। अभी जो वॉल प्रॉपर आती है, जंगा पार्ट आता है, उसके ऊपर गणेश जी की प्रतिमा हमें दिखाई देती है। गणेश जी बहुत ही सुंदर है यहाँ पे। गणेश जी के हाथ में परशु है, एकदंत है उनका दंत, और मोदक पात्र भी दिखाई देता है। बाद में यहाँ पे कृष्ण भगवान की मूर्ति है। कृष्ण भगवान यहाँ पे बांसुरी जो है वो बजा रहे हैं, फ्लूट प्लेयर। उनका लिप मूवमेंट भी यहाँ पे देखने जैसा है। बाद में पुराण कथा आती है यहाँ पे, मिथोलॉजिकल इंसिडेंट्स, बलि राजा और वामन की कथा। ये बलि राजा है और ये किंग बलि और ये वामन, हाथ में उनके छत्र था जिसको तोड़ दिया गया, और किंग बलि जो है उन्हें थ्री स्टेप्स लैंड जो है वो डोनेट कर रहे हैं, वो वाली स्टोरी यहाँ पे आती है। बाद में ऊपर महिषासुर मर्दिनी का शिल्प है, दुर्गा भवानी का। महिषासुर मर्दिनी जो है वो यहाँ पे बहुत ही आवेशपूर्ण दिखाई देती है। षडभुजा है, सिक्स आर्म्स है उन्हें, और छह हाथों में अलग अलग वेपन्स दिखाई देंगे। नीचे महिषासुर है और वो महिषासुर का मर्दन कर रही है। दुर्गा भवानी स्त्री शक्ति का एक रूप होती है। ऊपर उमा महेश्वर का शिल्प है, शिवजी और पार्वती एक साथ बैठे हुए हैं। बाद में यहाँ पे बहुत ही डिफरेंट कार्विंग है। ये जो मृदंग वादक है, मृदंग वादक, उनके ऊपर देखिए चंद्र का शिल्प है, चंद्रदेव और सूर्यदेव। ये चंद्रदेव बैठे हुए हैं, उनके हाथ में गदा है छोटी, और उनके पैर के नीचे छोटे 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 हॉर्सेस जो है, घोड़े, वो दिखाई देंगे। दस अश्व के रथ के ऊपर चंद्रदेव दिखाई देगा आपको। बहुत ही छोटे घोड़े कार्व किए हैं वहाँ पे। ओके, तो ये चंद्रदेव का शिल्प है और उनके उस बाजू में सूर्यदेव का शिल्प है। तो चंद्र और सूर्य की जोड़ी यहाँ पे दिखाई देती है। सूर्य जो है सप्त अश्व के रथ पे आरूढ़ होता है, सात अश्व का रथ होता है सूर्यदेव के लिए। उषा प्रत्युषा का भी अंकन वहाँ पे दिखाई देखा देता है सूर्य के साथ।